कि नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त आपका होश्ट आरके और आप देख रहे हैं आरके ट्रेडिंग तारीक है दोस्तों देखेंगे कौन सा फर्मा स्टों किस लेवल पर खड़ा है कहां सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेने की कोशिस कर रहा है अगर विडियो और अनर्सिस पसंदा दोस्तों तो लाइक जरूर करिएगा फिडवैक भी दीजिएगा और लाइब मार्केट में कॉल प्राप्त करेंग अजन्ता फार्मा के साथ रइस्टंसецं लेबल इथा हसो पचास । को ब्रेक करेग का जुए 950 के लिए कि अजन्ता फार्मा की दरब चलते हैं अजन्ता फर्म ने दो पर्षंड का दिखाया लेकिन बहुत ही अतना अतना जिस्तरह कद उने साथ के online करें आपको औरोफार्मा दिखाएगा बायोकॉन के नीचे अगर 445 के नीचे 446 के नीचे गिरता है तो एक बार बायोकॉन 440 का इंट्राडे में लेवल दिखाएगा बायोकॉन की बात कर लें तो बायोकॉन की बात कर लें तो कैडला हेल्थ केर की बात कर लें तो कैडला हेल्थ क आपको hold बहुत अच्छे से किया, अकल नज़र रखे 3630 के उपर निकलेगा, तो 3650 और 3670 के target intraday में आराम से दिखाएगा, सिपला बहुत ही अच्छा 3.5% का लगभग लगभग moment दिखाए सिपला ने, नज़र रखे 826 के उपर अगर सिपला निकलता है दोस्तों, तो अगला target intraday में जो target बनेगा, 840 के आसपास का बनेगा सिपला में तो सिपला में भी आप नज़र बनाके चल सकते हैं Nifty के IT और Nifty के Pharma Index को आप लोगों को हमेशा इसलिए देखना चाहिए क्योंकि मार्केट को ऊपर या नीचे ले जाने में इन दो इंडेक्स का बहुत बड़ा योगदान होता है दोस्तों, इसलिए मैं बार पर इसकी अनसिस करता रहता है और आप लोगों को भी बताता रहता है कि आप इसको focus में रखिए डॉक्टर रेड़ी की बात के लिए देखिया आज बिल्कुल कंफ्यूज हो गया यह लेगिन 5100 के उपर अगर यह निकलता है कल दुबारा से तो बहुत अच्छा position बनेगा बाबंसो के target के लिए गलेनमा फार्मा अपसाइड के लिए 510 को अगर ब्रेक करता है पांसो साथ को break करता है आट को break करता है देन 520 का target बनेगा गलेनमा फार्मा में लूपीन ए 1100 को उपर निकलने वाद नया position बनेगा ए 1125 से 1150 के target के लिए लूपीन में इस्ट्राइट्स फार्मा की बात करें तो इस्ट्राइट्स फार्मा में दोस्तों जो है उपर के level की तरफ इस्ट्राइट्स फार्मा अगर उपर 920 को कल break करता है दोस्तों तो 940 से लेके 950 तक का next level दिखा सकता है सन फार्मा की बात कर ले आज इसने भी 3.5% से ज़्यादा का moment के लगवग 4% कह सकते हैं लेकिन जो resistance zone वो 615 का अभी भी 615 के बाद next resistance zone पहले तो 610 को break करेगा देन 615 का target इंटाडे में देगा और 620 का 620 के उपर निकलने के बाद 640 के target के लिए valid हो जाएगा सन फार्मा PEL की बात कर ले PL में दोस्तों एक जोने 1650 का 1650 के बाद ये 1750 के लिए valid होगा torrent फार्मा की बात कर ले तो 2800 को उपर next resistance zone है तो 2800 को उपर निकलने के बाद torrent फार्मा में एक नया तेजी देखने को मिलेगा जो इसे 2850 से लेके 2900 तक जाने के छमता रखता है वोकट फार्मा की बात करें वोकट फार्मा में upside के moment मिलेंगे लेकिन ये 550 और नीचे 500 इस zone में फसा हुआ इस zone में हमें कोई position नहीं बनाना है 550 के उपर निकलने के बाद एक zone खुलेगा नया जो कि 550 के बाद 600 और 650 के लेवल दिखा सकता है तो नज़र रगे 550 के बाद ही हम लोग position बनाएंगे तो तो फ़रा safe रहेगा तो दोस्तों ये था निफ्टी के pharma stocks पर मेरा अपना view अब ज़रा IT stocks को लगाते हैं लेकिन फिर से बतानों कि live market में call पर आप्त करने के लिए टेलिग्राम चानल को ज़रूर जोइन करिएगा वीडियो के description में link मिल जाएगा आपको तो चलिए यहाँ पर IT stocks को अब यहाँ पर लगा रहा है और IT stocks में TCS है TCS upside में अगर हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं तो अच्छा zone है 3300 का अब next resistance है लेकिन अभी 3265 के पास close कर रहा है यह भी एक अच्छा जगा है 3270, 3275 यह सब level अगर यह कोई break करता है तो 3300, 3350 तक के next level आपको दिखा सकता है और TCS के बाद Bipro को देखे तो Bipro देखे बिलकुल confused हो गया है अपर zone में 440 का एक resistance है 440 को break करेगा तो 450 से 60 का target देगा नीचे अगर यह break करता है 425 को तो sell करेंगे दोस्तों 420 तक के target आपको इंट्राडे में भी दिखा सकता है टेक महिंद्रा अपसाइड में कम स्कम 110 को break करें तो एक मुमेंट मिलेगा टेक महिंद्रा में 110 के बाद जो उपर का जो दोस्तों अगर अब तक आप लोगों ने टेलिग्राम चैनल को उस लिंक पर क्लिक करके आप टेलिग्राम चैनल पर जोइन हो सकते हैं दूसरा प्रोसेस है दोस्तों कि आप अपने मोबाइल में टेलिग्राम एप को इस्टॉल किजिए उसके आद उसे ओपेन करने के बाद आरके ट्रेडिंग बीजीपी को सर्च किजिए अपने टेलिग्राम एप में तो वहां पर मेरा चैनल मिल जाएगा आप उस पर क्लिक करके जोइन हो सकते हैं तिसरा प्रोचेस है दोस्तों कै आप मुझसे मेरे वार्ट्सप नंबर पर टेलिग्राम चैनलग मांग सकते हैं छानग सब्सक्राइब महिं देति हैं तो क्तिन को यहंग दिखए लगत हैं लोगत कि revenus से दस्धाब कॉम्पिटीशन बना लिया है कि मैं देखते देखते तुम्हारे लेबल पर आ जाओंगा देखे टीसियस के पीछे-पीछे यह चला जा रहा है ना आपने देखा आज भी दस परसेंट साड़े नो परसेंट की तेजी रही मतलब कुछ जादा ही यह अन बिलीवल मतलब अगर इसको यहां पर दिया था 750 के आसपास में दिया था और यह देखके खुशी भी होता है कि लोगों ने अच्छा पैसा बनाए 650 पर दिया फिस 750 पर दिया वहां से लेकि यह 2700 तक आ गया तो मस्ट प्रॉफिट बना आकर दिया टाटा इलक्सी ने कल भी अगर 3730 को ब्रेक करे तो 800 और 850 के टारगेट टाटा इलक्सी भी दिखा सकता है आप साइड में माइन ट्री उपर 1750 का रेजिस्टेंज जोन है 1750 के बाद 800 का नया लेवल खुलेगा लेकिन रेजिस्टेंज जोन नियर में 1700 का भी है अगर 1700 को ब्रेक करता है देन 1700 का टारगेट दिखाएगा नी इंफोसीस ऊपर 1330 को ब्रेक करेगा तो हम लोग बाय साइड में जाएंगे 1350 के टारगेट के लिए नीचे अगर ये तेरा सो दस को ब्रेक करेगा तो सेल कर सकते हैं 1300 के टारगेट के लिए इंट्राडे में जजडाल ने अच्छा मुवमेंट दिखाया आज इंट्राडे में लेकिन अपने आपको नहीं रख पाया जजडाल तो जजडाल पर भी हमार नजर रहेगा उपर की लेवल 670 को ब्रेक करने के बाद मुवमेंट करेगा 700 के टारगेट के लिए LTI 4200 को उपर निकलेगा तो 4300 का नेश टारगेट होगा नीचे अगर यह 4050 को ब्रेक करता है सेल करेंगे 4000 के लिए एमफासी 1650 का रेइस्टेंस अगर वो ब्रेक करेगा तो 1700-1750 का टारगेट दिखाएगा तो यह आईटी में दो श्टॉक्स आउर रहे जाते हैं दोस्तों बिला शॉप्ट और बिला शॉप्ट के बाद तो सबसे पहले दोस्तों बिला शॉप्ट को देख लेते हैं बिला बनेगा और नीचे अगर यह 240 ब्रेक करता है तो 220 का टारगेट दिखाएगा को फोर्ज की बात कर लें जिसको एनाइटी टेक के नाम से जानते थे अब वो को फोर्ज बन चुका है तो एनाइटी टेक को ऊपर यानि को फोर्ज अगर कल 2560 को ब्रेक करता है अपसाइड में 26 2650 के टारगेट दिखाएगा नीचे अगर 2470 ब्रेक करता है सेल कर देंगे 2400 के टारगेट के लिए तो दोस्तों यह था निफ्टी के फार्मा और IT स्टॉक्स में मेरा अपना व्यू अगर वीडियो और एनसी पसंद आता है दोस्तों तो लाइक और फिड़बेक ज़रू द करने के लिए मिलता आप नेक्ट वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद